मेरा पंद्रह दिन में, मात्र पंद्रह दिन में मेरा सर एक मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ है।
थे। तो अब हम लोग जानते हैं किस तरह से ये स्ट्राइक से अब बचते हैं। तो अब क्या करते हैं कि आपके चैनल पे स्ट्राइक नहीं आती है। अब भाई थोड़ा सा ये बताइए कि आपने इससे शॉर्ट फंड कितना प्राप्त किया हुआ है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए Interview में। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं, बात क्या करने वाले हैं, करके दिखाने वाले, एग्जाम्पल आप लोगों के सामने दिखाने वाले हैं। बहुत सारे बंदे का जो है youtube channel टर्मिनेट कर दिया जा रहा है, जो है सबसे ज्यादातर शॉर्ट वालों का चैनल डिलीट किया जा रहा है क्योंकि वो लोग बहुत सारी गलतियां कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं एक ऐसे बंदे को लेके आया हूँ जो दूसरों को वीडियो डाल करके Short Channel ग्रो किया है, अर्निंग भी कर रहे हैं, इनका शॉर्ट फंड भी आता है एंड तेरह लाख सब्सक्राइबर भी हो चुके हैं। तो स्वागत है भाई आपका हमारे youtube channel Dehati youtuber DMC पे।
सर सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे इनवाइट किया सर, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
तो भाई आप थोड़ा सा अपना परिचय दें लोगों को, अपना नाम बताएं और कहाँ से है, थोड़ा सा अपने बारे में भी बताएं।
सर मेरा नाम है अंकेश आनंद और मैं बिहार के एक छोटे से ज़िला अररिया से रहने वाला हूँ और मैं भाई अभी बनमनखी में रहता हूँ और वहीं से पढ़ाई सब चीज़ करता हूँ और वीडियो भी वहीं बनाता हूँ।
अच्छा अच्छा, पढ़ाई की बात आपने की तो आप अभी किस क्लास में हैं?
जी सर मैं अभी टेंथ में हूँ, अभी दसवीं की परीक्षा होने वाली है सर मेरी।
अभी यानी कि अभी टेंथ में। तो आपकी उम्र क्या है इस समय लगभग?
सर लगभग मेरी सिक्सटीन ईयर्स अभी है।
सोलह साल। तो अभी जैसा कि मैंने आपके चैनल पे देखा तो आपने दूसरों की वीडियो डाल करके अपना चैनल बहुत जल्दी ग्रो कर लिया है। तो आप दूसरों की वीडियो ही डालते हैं ना?
हाँ, एक तरह से देखा जाए तो मैं दूसरे की ही वीडियो डालता हूँ क्योंकि मैं तो खुद अभी नहीं प्रोड्यूस करता हूँ।
अच्छा, तो आज मैं सारी चीजें आपसे जानना चाहूंगा, लोगों को जो है एक नॉलेज दीजिए किस तरह से आप दूसरों की वीडियो डालते हैं, क्या-क्या चीजें रहती हैं, ताकि बहुत सारे लोग गलती कर रहे हैं, उनका चैनल डिलीट हो जा रहा है। इतना सारा कमेंट इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे आ रहा है कि दो लाख तीन लाख वाला चैनल इनका जो है डिलीट हो गया। तो इससे मैं परेशान होकर आपको इनवाइट किया ताकि आप सारी चीज यहाँ पे बताएं। उससे पहले थोड़ा सा अपने बारे में बता दीजिए कि आपकी फाइनेंशियल स्थिति क्या है, घर बार के बारे में।
सर घर की फाइनेंशियल स्थिति तो अभी ठीक ठाक है, अभी कोई दिक्कत नहीं है और मुझे घर से सर बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है और यही सब की वजह है जो मैं इतना ज़्यादा अभी ग्रो कर रहा हूँ।
अच्छा, आप यूट्यूब पे कब आए, कितना दिन हुआ और के आने के पीछे क्या कहानी है?
सर यूट्यूब पे अभी मैं यानी कि एक साल मेरा होने वाला है और एक जनवरी को मैंने चैनल स्टार्ट किया था।
अच्छा, तो आपका चैनल कितने दिनों में ग्रो होना चालू हुआ?
ग्रो अभी सर एक महीना ही हुआ है, एक महीना से ग्रो होना स्टार्ट हुआ है।
तो कितने सब्सक्राइबर हो गए एक महीने के दौरान?
सर इस महीने में मेरे करीब करीब पाँच लाख सब्सक्राइबर इस महीने बढ़े हैं और अगले महीने सर बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़े थे।
तो अभी टोटल आपके आपके चैनल पे मैं देख रहा हूँ ऑलमोस्ट तेरह लाख सब्सक्राइबर है। तो जो तेरह लाख सब्सक्राइबर है, जब से बढ़ना चालू हुआ तो मात्र एक से डेढ़ महीने में आपका लगभग बढ़ गया।
हाँ हाँ सर, मेरा पंद्रह दिन में, मात्र पंद्रह दिन में मेरा सर एक मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ है।
वाह, क्या बात कर रहे हैं। तो चलिए आज सारी चीजें बताइए किस तरह से करते हैं। तो अब हम चलते हैं कि पहले आप किस टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं, आपकी टॉपिक क्या रहती है। हालांकि मैं स्क्रीन पे दिखा दूंगा, लेकिन आप थोड़ा सा बताते जाइए ताकि लोगों को समझने में आसानी हो।
जी सर, मेरा यही टॉपिक है कि बच्चों के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, यानी कि मेरी वीडियो बच्चा और बड़े भी देख सकते हैं, क्योंकि मैं कार्टून से रिलेटेड फैक्ट बताता हूँ, यानी कि कौन कार्टून क्या है, किसके बारे में क्या जानकारी देना है, मैं वो सब चीज़ बताता हूँ। और मैं, मेरा टॉपिक है कि डोरेमोन, शिनचैन, यानी कार्टून के बारे में मेरे, मैं बहुत ज़्यादा नॉलेज देता हूँ।
अच्छा, तो ये वीडियो आप कैसे अपलोड करते हैं, कहाँ से लाते हैं कि आप पे कभी स्ट्राइक नहीं मिला? अगर स्ट्राइक मिला तो उसके बाद आपने क्या किया, कभी मिला कि नहीं स्ट्राइक?
सर जी मिला है मुझे दो स्ट्राइक अभी मिला था फ़िलहाल में, मतलब कि पंद्रह दिन पहले मुझे दो स्ट्राइक मिली थी। तो उसे मैंने कैसे हटवाया, तो मैंने उसको कैसे हटवाया मैं आपको वो बताता हूँ।
अच्छा, तो उसको
तो देखिए, जब स्ट्राइक मुझे मिला था, जी सर, जब स्ट्राइक मिला था तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था कि मुझे पता भी नहीं था स्ट्राइक क्या होता है।
हाँ हाँ बताइए।
फिर मुझे धीरे धीरे पता चला कि स्ट्राइक से चैनल डिलीट हो जाता है, तो मैं बहुत ज़्यादा शौक हो गया था सर। उसके बाद मैंने उससे कांटेक्ट की, तो उसके बाद कांटेक्ट किया तो वो लोग बोले क्या देखिए आप ऐसे कीजिएगा, आपका चैनल ग्रो हो रहा है, दूसरे की वीडियो उठा करके डालते हैं, ऐसे मत कीजिए।
हम्म।
और मैंने बहुत सारा रिक्वेस्ट किया सर, तो वो मेरा स्ट्राइक जो है वापस ले लिए। लेकिन यहाँ
अच्छा, तो जैसा कि आपने बताया, सुनिए सुनिए, मैं थोड़ा सा एक क्वेश्चन यहाँ पे पुटअप करना चाहूंगा। जो आपके वीडियो पर स्ट्राइक आई तो मेरे समझ से मेरे समझ से तो ऐसा नहीं लगता है कि आपका कोई लॉन्ग वीडियो रहा होगा, आपने लॉन्ग किसी की वीडियो यूज की होगी, उसमें कट करके तो स्ट्राइक आया होगा।
जी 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 सर, जी सर।
क्या आपने शॉर्ट वीडियो ही डाल दिया था क्या किसी का?
हाँ सर, मैंने क्या किया था, शॉर्ट वीडियो ही उसका अपलोड किया, डाउनलोड किया, उसका ही शॉर्ट वीडियो, उसका ही स्क्रिप्ट था, उसका ही मतलब कि सब चीज़ उसका ही था, सिर्फ अपना वॉइस दिए थे और वो चला दिए और वो वायरल हो गई जी, इसलिए वो कॉपीराइट आया था।
हाँ ज, जी जी, इस पे आएगा। आप किसी का मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने आठ तरीके बताए हैं, शायद आपने देखा है कि नहीं उस वीडियो को।
हाँ देखे हैं, हम देखे हैं उसको पूरा फुल वॉच किए हैं।
हाँ, तो उसमें मैंने बताया है, इस टॉपिक को भी मैंने रखा है कि किसी का आपको जो है शॉर्ट वीडियो उठा के ही नहीं डाल देनी है, बल्कि जो आप अगले आगे आप सबको पता चलेगा दोस्तों कि कैसे एक करते हैं। जैसे कि इनको पत, आपने देखा कि इनके चैनल पर स्ट्राइक आई, फिर इन्होंने किसी तरह से उसको हटवाया बात करके, एक किसी का शॉर्ट वीडियो ही डाल दिए थे। तो अब हम लोग जानते हैं किस तरह से ये स्ट्राइक से अब बचते हैं। तो अब क्या करते हैं कि आपके चैनल पे स्ट्राइक नहीं आती है।
सर अभी मैं क्या करता हूँ कि देखिए पार्टिकुलर मैं किसी एक चैनल का जो है वीडियो अपलोड मतलब कि डाउनलोड ही नहीं करते हैं। करीब करीब 10-15 चैनल का शॉर्ट जो है शॉर्ट्स ही शॉर्ट्स ही डाउनलोड करते हैं। करीब करीब मैं 10-15 वीडियो डाउनलोड करता हूँ, उसका छोटा छोटा क्लिप अपने वीडियो में यूज करता हूँ। उससे क्या होता है कि जिसका मैं वीडियो लिया हूँ ना, तो उसको पता ही नहीं चलता कि ये मेरा वीडियो लिया है, क्या है कि थोड़ा सा वीडियो उसका लिए, थोड़ा सा इसको लिए, तो उससे क्या होता है कि उसको पता नहीं चलता है।
अच्छा। अच्छा, जैसा कि आपने बोला कि आप शॉर्ट ही अभी भी यूज कर रहे हैं।
हाँ, अभी शॉर्ट भी यूज करते हैं, लॉन्ग भी यूज करते हैं। जब मुझे जब किसी पे फैक्ट बनाना होता है तो उसका क्या करते हैं, उसका लॉन्ग वीडियो डाउनलोड करते हैं। उसमें से उसका लॉन्ग वीडियो अगर हम यूज करेंगे तो वो सिंपली उसका क्लिप यूज करेंगे तो नहीं देगा, कॉपीराइट नहीं आएगा। और अगर हमको थोड़ा सा क्लिप लेना होता है ना, अगर थोड़ा सा भी क्लिप लेना होता है तो मैं कम से कम 10-15 चैनल का थोड़ा थोड़ा वीडियो उसमें यूज करता हूँ, तो उसको पता ही नहीं चलता है। रही बात लॉन्ग वीडियो का सर, तो लॉन्ग वीडियो में तो आधा उसका यूज कीजिएगा तो कुछ भी कॉपीराइट नहीं आता है लॉन्ग वीडियो में।
अच्छा, यानी कि अगर आप शॉर्ट यूज कर रहे हैं तो 10-15 जो है चैनल का आप कंटेंट यूज करते हैं, जिसमें से थोड़ा-थोड़ा लेकर के एक वीडियो में मर्ज कर लेते हैं। अगर किसी का लॉन्ग कर रहे हैं, 5-10 मिनट की वीडियो है, तो उसमें से 10-15 सेकंड का आप कट कर लेते हैं, ठीक?
हाँ जी सर, उससे क्या होता है कि शॉर्ट्स वाला चैनल को पता ही नहीं चलता है कि अब मेरा वीडियो है। उसको ये लगता होगा ये भी कहीं से डाउनलोड किया है जहाँ से हम डाउनलोड किए हैं।
अच्छा, तो थोड़ा सा ये लॉन्ग के बारे में बताइए। तो अभी तो आपने शॉर्ट के बारे में बता दिया, अभी मैं लॉन्ग के बारे में पूरा सही से समझ नहीं पाया कि अगर किसी की लॉन्ग वीडियो यूज करनी हो, मान लीजिए कोई बंदा चाह रहा है, कोई सब्सक्राइबर चाह रहा है, कोई यूट्यूबर चाह रहा है कि मैं किसी एक की वीडियो उसको पसंद आ गई, कहानी भी पसंद आ गई, तो अगर किसी एक की लॉन्ग वीडियो ही यूज करना चाहे तो उसको कैसे यूज करेगा कि कॉपीराइट ना आए?
देखिए लॉन्ग वीडियो को अगर आप उसका पूरा यूज करना चाहते हैं तो भाई पक्का कॉपीराइट आएगा। उसका आपको उस वो जो कहानी बताया है ना, उसको आपको शॉर्ट में बताना पड़ेगा। उसके लिए उसको वीडियो उसका डाउनलोड किए आप, उसमें से सर सिर्फ उसका ही वीडियो यूज नहीं करना है आपको, थोड़ा थोड़ा अपने मन से भी फोटो वगैरह भी उसमें डालना है, उससे उसको पता नहीं चलेगा।
हाँ।
अब उसका वीडियो पूरा डाउनलोड किए, उसी का वीडियो एक तरफ से चल रहा है, उसी का बनाया हुआ एडिट किया हुआ, उसमें आप सिर्फ वॉइस ओवर कर दिए तो उसमें उसको पता चल जाता है। उसमें आप थोड़ा सा अपना से एडिटिंग कर दीजिए, थोड़ा सा फोटो लगा दीजिए, थोड़ा सा दूसरा का क्लिप यूज कीजिए और अपने मन से भी कुछ कुछ कीजिए, उससे उसको पता नहीं चलेगा, इससे कॉपीराइट नहीं आती है।
अच्छा। जी जी, आज मुझे लग रहा है कि मैंने लोगों को एक सही नॉलेज दिया है, क्योंकि मुझे पता भी नहीं था, लेकिन मैं जान रहा था कि ऐसा ऐसा यूट्यूब का एल्गोरिदम काम करता है। मैंने ऑलरेडी ये सारी चीज जो आप बता रहे हैं इसको मैंने एक वीडियो में कवर कर रखा है। तो यानी कि जो आप कह रहे हैं कि इसमें फोटो भी मैं थोड़ा सा यूज करता हूँ, जहाँ पे उसी से रिलेटेड कोई फोटो, तो आप ये फोटो कहाँ से लाते हैं?
जी सर, अगर गूगल पे सर्च कीजिएगा तो फ़ोटो मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको एचडी फ़ोटो चाहिए तो सर पिंटरेस्ट ऐप बहुत ही अच्छा ऐप है, उससे आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। सर मैं पिंटरेस्ट से शिनचैन या डोरेमोन जिसका भी फ़ोटो हम डाउनलोड कर लेते हैं उससे कॉपीराइट नहीं आता है।
यानी कि अभी जहां तक मैं आपकी बातों को समझ पा रहा हूं कि अगर आप शॉर्ट वीडियो जो है बनाते हैं तो अगर शॉर्ट वीडियो अगर किसी का लेना है तो 10-15 लोगों का लेके थोड़ा थोड़ा उसमें मर्ज करके वॉइस ओवर करके एडिटिंग करके थोड़ा सा कलर ग्रेडियंट वगैरह चेंज करके उसको अपलोड कर देते हैं। एंड अगर किसी का लॉन्ग वीडियो आपको पसंद आ गया तो उसमें से क्या करते हैं, लॉन्ग वाली वीडियो में से कुछ हिस्से कट करते हैं, कुछ फोटो ऐड करते हैं एंड खुद कुछ थोड़ा सा इधर उधर से और एक आध चैनल का लेके उसमें मर्ज करके एक कहानी बना के आप उसे 15-20 सेकंड जितने में आप कर पाए कवर उसको करके अपलोड कर देते हैं। मैं सही समझ पा रहा हूँ?
हाँ जी सर, यही होता है। अगर आपको कॉपीराइट से बचना है तो ये सब चीज़ करना है, करना ही होगा, नहीं तो आपका कॉपीराइट आएगा ही, ज़रूर आएगा।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि दूसरों के वीडियो को किस तरह से यूज करके शॉर्ट चैनल क्रिएट करना है। अभी हम लोग चलेंगे कि इनका शॉर्ट फंड कितना है एंड कितना आने वाला है। तो आप लोग समझ रहे हैं ना किस तरह से हो रहा है। तो अगर दूसरों को वीडियो यूज करना भाई तो इतना तो आपको एडिटिंग करना ही पड़ेगा, नहीं तो ऐसा थोड़ी है कि बस किसी का उठा के वॉइस ओवर डाल दो तो हो गया। ऐसे पे स्ट्राइक होकर आ सकता है अगर आपकी वीडियो ज्यादा वायरल जा रही है तो। बहुत सारे लोगों का चैनल डिलीट हो रहा था तो मैं सोचा कि मैंने तो एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, उसको देख लीजिएगा एंड इसको भी आप समझ लीजिए। मैं सोचा क्यों ना किसी बंदे को इन्वाइट करूं, प्रैक्टिकली वो बताए जैसे वो यूज करता है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट करना और भाई का भी चैनल मेंशन रहेगा टाइटल में। अब भाई थोड़ा सा ये बताइए कि आपने इससे शॉर्ट फंड कितना प्राप्त किया हुआ है?
जी सर, अभी तक में मैं एक शॉर्ट्स फंड लिया हूँ अगले महीने का। जी सर, मुझे कुल पचास डॉलर मिला था अगले महीने, और ये महीने सर अभी तो ये महीने नहीं मिला है, मिल सकता है इस महीने का बताएं तो सर डेढ़ सौ या दो सौ डॉलर तो मिलना है इस बार। अगले बार नहीं मिला था ज़्यादा, लेकिन इस बार सर ज़रूर मिलेगा ज़्यादा, इतना उम्मीद है हमको।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो आपका जो ये silver play button, golden play button मिला है कि नहीं?
जी सर, गोल्डन प्ले बटन मिल, मिला नहीं अभी, सिल्वर प्ले बटन कल आ जाएगा, कल मैं रिसीव कर लूँगा। सर गोल्ड प्ले बटन का मैंने अप्लाई कर दिया है, वो आ जाएगा।
मुझे समझ में नहीं आता है कि 60 वाले 10 दिन में 1 लाख करते हैं, तब तक 15वें दिन इनका जो है गोल्डन प्ले बटन के लिए अप्लाई हो जाता है। तो यूट्यूब कितना प्ले बटन में देगा, इसीलिए थोड़ा सा डिले हो जाता है। हम लोगों में क्या होता है कि 1 लाख होने में समय लगेगा, फिर 1 मिलियन होने में बहुत समय लगेगा। आप लोग सपोर्ट भी नहीं करते हैं, शॉर्ट वालों का चैनल सब्सक्राइब करते हो तो यार दुख होता है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, इतना अच्छा अच्छा नॉलेज आप लोगों के लिए प्रोवाइड करता हूँ। तो भाई अभी आप जैसे यूट्यूब वगैरह पे काम कर रहे हैं, पढ़ाई में काम कर रहे हैं, तो कैसे मैनेज कर रहे हैं?
सर देखिए, हम दिन भर पढ़ाई करते हैं और हमको दिन में पढ़ाई ही करना है, काहे कि सर गार्जियन का प्रेशर होता है, अभी टेंथ का एग्ज़ाम है सर।
जी।
तो देखिए हम वीडियो कब बनाते हैं, हम रात में वीडियो बनाते हैं। और रात में वीडियो बनाने का एक ये भी रीज़न है कि जहाँ हम सर रहते हैं ना, वहाँ सर ट्रेन स्टेशन है और इधर सर बहुत सारा गाड़ी वगैरह चलते रहता है, तो दिन में हम रिकॉर्ड ही नहीं कर पाते हैं।
अच्छा। हाँ।
तो रात में तो सब चीज़ बंद हो जाता है, तो मैं रात में बारह बजे करीब रिकॉर्डिंग करता हूँ और तभी ही उसको एडिट भी करता हूँ ताकि मैं सुबह उसको अपलोड कर सकूँ, ताकि मेरी आठ से नौ कोचिंग होती है सर, और मुझे उससे पहले ही वीडियो पब्लिक करना पड़ता है सर।
अच्छा। यानी आप मॉर्निंग में ही वीडियो पब्लिक कर देते हैं।
हाँ, मॉर्निंग और सुबह दो वीडियो अपलोड हमको करना है, डेली करते हैं।
जैसा कि आपका चैनल अभी ठीक ठाक हो गया है, तो अभी स्पॉन्सर वगैरह के मैसेज आ रहे हैं कि नहीं, ईमेल वगैरह?
हाँ सर, अभी दो स्पॉन्सरशिप का मेल आया था मेरे पास, लेकिन हम अभी कुछ रिएक्शन नहीं दिए हैं, उसको चेक करेंगे क्या फेक है या रियल है या कैसे काम करता है। अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं कर दूंगा।
जी जी। और भाई आप अगर मेरे दर्शकों को कुछ कहना चाहे तो कह सकते हैं।
जी सर, मैं यही बोलूँगा कि आप सभी को अगर सीखना है कि सक्सेसफुली यूट्यूबर कैसे बने, ऑर्गेनिक तरीका से कैसे ग्रो करे, तो आप मेरा टेक विला 2.0 मैंने एक नया चैनल बनाया जिस पे मैं खुद अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूं सर। उस पर अगर आपके कोई भी ऑडियंस विजिट करता है तो उसको आप उसको जो है सही नॉलेज मिलेगा। इसलिए मैं कहूँगा कि अगर आपको यूट्यूबर बनना है तो उस चैनल को भी एक बार सर सपोर्ट कहिए कर, करेगा आपका ऑडियंस, और अगर सीखना है तो उस चैनल को जाकर देख सकते हैं।
अच्छा, सारी ऑडियंस को आप अपने पास बुला रहे हैं, मैं सही नहीं बताता हूँ क्या?
सर को भी भाई लोग सपोर्ट कीजिए, काहे कि सर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, सही नॉलेज प्रोवाइड करते हैं, तो भाई को भी सपोर्ट करना और सर को तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना, काहे कि ये भी यूट्यूबर हैं और आप इनको सपोर्ट कीजिए, भाई बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो मैं इसी के साथ धन्यवाद आपका भाई, आपने मुझे बुलाया।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई आपका भी।